देख सकते हैं दोस्तों वहां पेट बारा शिंगा खड़ा हुआ है देख सकते हैं काफी दूर है हमारे यहां से हम जहां पर खड़े हुए है उससे दूर है देख सकते हैं वह देखे पेड़ के नीचे एक थो बारा सिंगा खड़ा हुआ है और देखिए चाया ले रहा है बहुत ही जबर जस्त बहुत ही उचा पहाड़ दिख रहा है हमने देख सकते हैं दोस्तों बहुत भी साल परवत दिख रहा है एक्ठो आपको और मोर मोर पंचियों की आवाजें आपको सुनाई दे रही होंगी चारों तरफ देख लिए कुछ भी नहीं आप दिख रहा है अपूरा खेत दिख रहा है जंगल दिख रहा है और कुछ भी नहीं है नमस्कार दोस्तों मैं रितेश चित्रकूट लाइफ यूटूब चैनल से जैसे क वर चैनल से किसी को दाट पड़ रही हो और किसी को गर्मी हो गई हो तो इस तरह के मतलब चीजों में ये पलास कब फूल यूज होता है और इसको लोग ठंडाई में भी मिलाते हैं और काफी मतलब यूज होता है और ये चीजें मतलब जब गर्मी बिसाल गर्मी पढ़ने लगती है तब ही इसमें फूल आते हैं देख सकते हैं इसमें एक भी पत्ते आपको दिखाई न देंगे पुरा फूल फूल दिखाई देगा और ऐसे दुरलब ब्रच जो है अपने चुटकुट के जैंगलों से नश्ट होते जा रहे हैं क्योंकि इसकी देख रेक नहीं हो पा रही है और यहां पर मतलब इसकी कोई कीमत समझता ही नहीं है दो जो होती है यह जो तो अर्वेधिक दाव भी है अच्छा काय में यूज होती है तो एका सुबह जो भीगो लिए हम की भीगो ले सुबह कर पीश के तुम पीओ उससे पायदा मिलता है जो अब प्राबलम तो कैसे इसे यूज करे एका जो तो तोड़ ले तोड़के पीज़ा जाते हैं तो मीठा पना जाते हैं तो सुबह पिए तो कम जबादा प्यादा काफी फर्पड़ता है और इस फूल के मतलब रंग भी बनते हैं कि इसके रंग अपने कैशिती नहीं बनता है साइथ मत बढ़ते उदर बनता होगा क्योंकि इदर कोई खरीदने वाला किमते नहीं है कोई कीमत नहीं है जंगलों में इसे ही नश्ट हो रहे हैं सही बात है देख सकते हैं दोस्तों ऐसी जड़ी बूटी अपने चित्रपूर के जंगलों में आपको हर जगा देखने को मिल जाएंगी इसको तुम खाके देखो नुकसान नहीं करेगा फाइदा ही हाई मीटा पर हलका है कि यह फाइदा करें पूरी जड़ी बूटी अब जिसको जानकार रही है वह इसके बारें बता सकते हैं बाहर कि दूसरे क्लिए तो सिर्फ वह ही है जो तो अपने तरब देखा यह गूमा के देख सकते हैं यह बहुत ही बड़ा विसाल ब्रच नहीं जाड़िया होती है लेकिन यह बहुत बड़ा च्यूल का ब्रच है आपके जंगल में यह से बड़े-बड़े हैं जंगल में से बड़े-बड़े बिल्कुल इसमें अभी पत्ति नहीं है पुरा फूल फूल है गर्मी जद निचाट गर्मी पड़ती तभी यह मतलब होता है अगर आपके आसपास कहीं पर भी यह ब्रच दिखाए दे तो इसको मतलब बचाने की कोसिस करें कि यह आयरुवेदिक जड़ी बूटियों वाला ब्रच है और इसके काफी फायदे हैं और यह दुरलब चीजें बहुत ही कम देखने को मिलती हैं और धीरे-धीरे यह पूरे उपर से फूले हुए और इसमें बरच होता है जंगलों में अकल आपको गर्मी में देखने को मिल जाएगा तो अगर लाल लाल दिखाए इस तरह का ब्रच दिख रहा है तो आप समझ लीजिए कि यह छीजल का ब्रच है पलास पलास भी इसको बोलते हैं और यह काफ और इसके color भी बनते हैं देख सकते हैं यह natural पौधा है इसका color कितना सुन्दर है देख सकते हैं दोस्तों एक ही ब्रच यहां पर हमको दिख रहा है जो जाड़ियों के बीचों बीच है यह देख सकते हैं अदेखे कितनी सारी इसमें चिडिया आई हुई है इससे रस चूस रह और रेडर रेडर नीचे पड़ा हुआ है अगर अững देखके दोस्तों यहां पर भी एक ठो का फूल लगा हुए देखिए को मैं देख सकते हैं का इसका ब्रच्य दोस्तों का फूल इसके पड़े उए है जड़ जाते हैं गरमी जड़ जाते हैं आफ चिड़िया आती हैं इसका रषू दोस्ती घया दोस्ते कि आपकर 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 10 में दो पिर्चाल को नहीं हो नहीं हो तैसा इसानी करहा कुछा हुआ हुआ गजया हिए